पूर्वोत्तर यानी नॉर्थ ईस्ट के तीन अहम राज्यों का मतदान खत्म हो गया और एग्जिट पोल के नतीजे भी आ गए। मेघालय और नागालैंड में 27 फरवरी जबकि Tripura में 16 फरवरी को वोटिंग खत्म हो चुकी है। अब तीनों राज्यों के चुनावी नतीजे का इंतजार है जो कि आप Amar Ujala के जरिए देख पाएंगे। ऐसे में हर किसी की निगाहें इनके नतीजों पर टिकी है और हम आपसे वादा करते हैं कि हर चुनाव की तरह इस बार भी हम आपको जबरदस्त और सटीक परिणाम दिखाएंगे इन तीनों राज्यों के। बहरहाल सोमवार को कई एजेंसियों ने एग्जिट पोल के नतीजे जारी किए। इसमें अनुमान लगाया गया कि Tripura और नागालैंड में भाजपा गठबंधन सरकार बनाने जा रही है, जबकि मेघालय में पेंच फंसता दिखेगा। यहां किसी भी पार्टी या गठबंधन को पूर्ण बहुमत मिलने के आसार नहीं हैं, अनुमान नहीं दिखाई पड़ रहे एग्जिट पोल के अनुसार। एग्जिट पोल के नतीजों ने सबसे ज्यादा कांग्रेस को लेकर चौंकाने वाला अनुमान सामने रखा है। एक समय था जब पूर्वोत्तर के इन राज्यों में कांग्रेस का दबदबा होता था, लेकिन अब यहां से कांग्रेस साफ होती दिखाई पड़ रही है, ये बता रहे हैं एग्जिट पोल के नतीजे। आलम कुछ ऐसा है कि चुनाव वाले तीनों राज्यों में कांग्रेस दहाई आंकड़ा छूती भी नहीं दिखाई पड़ रही है। नागालैंड में तो एग्जिट पोल में एक भी सीट जीतना मुश्किल दिखाई पड़ रहा है। ऐसे में सवाल यह उठता है कि आखिर इन चुनाव में पूरी ताकत के साथ कांग्रेस क्यों नहीं मैदान में उतरी, यानी कांग्रेस इतना एक्टिव क्यों नहीं नजर आई पूर्वोत्तर के इन तीनों राज्यों में, जो कि बेहद महत्वपूर्ण है। कभी सूबे पर राज करने वाली कांग्रेस ने गठबंधन के समय खुद को इतना सीमित क्यों कर लिया, इतना ज्यादा अपने आप को संकुचित क्यों कर लिया? क्या कांग्रेस ने मजबूती से चुनाव नहीं लड़ा? यह सवाल बहुत जायज है और जिस तरीके से एग्जिट पोल के नतीजे आ रहे हैं, ऐसा लगता है कि वाकई में यह सही भी है। Tripura में राहुल गांधी ने एक भी जनसभा को संबोधित नहीं किया। कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी Tripura में कांग्रेस के लिए प्रचार नहीं किया। नागालैंड में भी राहुल गांधी ने प्रचार नहीं किया। राहुल सिर्फ मेघालय में एक चुनावी रैली को संबोधित करते नजर आए और वहां की पारंपरिक पोशाक में दिखाई पड़े। वहीं दूसरी ओर भाजपा की तरफ से तीनों ही राज्यों में प्रधानमंत्री मोदी, गृह मंत्री अमित शाह, भाजपा के अध्यक्ष जेपी नड्डा सहित 10 से ज्यादा नेताओं ने रैलियों को संबोधित किया। यानी बीजेपी फोकस्ड दिखी, लेकिन कांग्रेस की तरफ से उदासीनता थी। अब दूसरा सवाल यह कि कांग्रेस ने पूर्वोत्तर में क्यों नहीं अपना दमखम दिखाया? वाकई में इसे समझने के लिए हमने वरिष्ठ पत्रकार अशोक श्रीवास्तव से बात की। Amar Ujala से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा कि केंद्रीय नेतृत्व तो शायद उन इन चुनावों में हार का ठीकरा अपने सिर नहीं लेना चाहती, इसलिए शायद उसने ऐसी कोई भी तैयारी नहीं की थी। राहुल हो, खड़गे हो, इन सब के समेत बड़े नेता इससे दूर रहे, शायद यही बड़ी वजह है कि वो हार की जिम्मेदारी नहीं लेना चाहते थे। अशोक ये भी बताते हैं कि जिन तीन राज्यों में चुनाव हुए उनमें से दो में पिछली बार कांग्रेस की एक भी सीट नहीं आई थी। ये राज्य हैं Tripura और नागालैंड। पिछली बार के चुनाव में इन दोनों ही जगहों पर कांग्रेस का खाता नहीं खुला। कांग्रेस की इस बार भी ये यहां पर ज्यादा उम्मीदें नहीं थी, इसलिए शायद वो लोग एक्टिव नहीं दिखाई पड़े।
यही कारण है कि Tripura में कांग्रेस ने खुद से कहीं ज्यादा सीटें लेफ्ट को दे दी कि भाई आप लड़ो। वहीं नगालैंड में भी बेमन से चुनाव लड़ने के लिए कांग्रेस ने अपने उम्मीदवारों को उतारा। हालात ये रहा कि कांग्रेस को उतारने के लिए उम्मीदवार तक नहीं मिले इन इलाकों में। पार्टी केवल 23 सीट पर चुनाव लड़ी। रही बात मेघालय की, तो यहां पिछली बार कांग्रेस का प्रदर्शन अच्छा रहा था, बड़ी पार्टी बन के कांग्रेस उभरी थी। यही कारण है कि राहुल यहां एक रैली करने पहुंचे थे। हालांकि यहां भी पार्टी की हालत बेहद खराब है। एग्जिट पोल के नतीजे कुछ ऐसे ही बता रहे हैं। पार्टी में ज्यादातर नेता दूसरी पार्टियों में जा चुके हैं मेघालय में, और 2018 तक राज्य में मुख्यमंत्री रहे मुकुल संगमा भी टीएमसी का दामन थाम चुके हैं, यानी कांग्रेस की टोकरी खाली है। अब आपको बताते हैं कि कांग्रेस अगर पूर्वोत्तर के इन राज्यों में ध्यान नहीं केंद्रित करती है तो इसका सीधा असर क्या 2024 में देखने मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। हमारे एक्सपर्ट अशोक कहते हैं कि संभव है कि ये एक तरह से कांग्रेस की रणनीति का हिस्सा भी हो। विधानसभा चुनाव में क्षेत्रीय दलों को महत्व देकर वो लोकसभा चुनाव में उनसे मदद की अपेक्षा रख रही होगी, ऐसा हो सकता है, स्ट्रैटेजी हो। जिन जिन राज्यों में कांग्रेस सीधी लड़ाई में है वहां तो वो अकेले दम पर लड़ रहे हैं, लेकिन जहां कांग्रेस कमजोर है वहां पर विपक्ष के अन्य क्षेत्रीय दलों के साथ जाने की बात हो रही है, यानी ये एक रणनीति का भी हिस्सा हो सकती है। वहीं वरिष्ठ पत्रकार प्रमोद कुमार सिंह कहते हैं कि इस वक्त विपक्ष में एकजुटता नहीं है, ऐसे में कांग्रेस क्षेत्रीय दलों का महत्व बताकर देकर खुद को लोकसभा में मजबूत करना चाहती है। भाजपा के खिलाफ क्षेत्रीय दलों का पूरा ग्रुप बनाने की कोशिश भी हो सकती है। इसके जरिए वो हर क्षेत्र, हर जाति और हर इलाके को फोकस करना चाह रहे होंगे। हालांकि ये इतना आसान नहीं है, मौजूदा समय में विपक्ष के कई गुट बने हुए हैं, हो सकता हो ऐन समय पर वो धोखा दे दे। बहरहाल जो तस्वीर है इस वक्त ये माना जा रहा है कि हो सकता हो ये कांग्रेस की रणनीति हो। अब आपको एक बार बता देते हैं कि हम ये बार बार बात क्यों कह रहे हैं, क्योंकि एग्जिट पोल के जो नतीजे आए हैं तीनों राज्यों में वो वाकई में कांग्रेस को बाहर का रास्ता दिखाते हैं। Tripura में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने का अनुमान लगाया जा रहा है। बहुमत का आंकड़ा 31 है। तमाम एग्जिट पोल इसके दावे कर रहे हैं कि यहां भाजपा के साथ गठबंधन में सरकार बनती दिखाई पड़ेगी। नागालैंड की तस्वीर भी कुछ ऐसी ही दिखती है। एग्जिट पोल के हिसाब से यहां भी भारतीय जनता पार्टी और उसकी सहयोगी एनडीपीपी पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बना रही है। सारे एग्जिट पोल फिलहाल यही कह रहे हैं। मेघालय का मुकाबला जरूर फंस गया है। एग्जिट पोल में किसी भी पार्टी को स्पष्ट बहुमत नहीं मिलने का दावा किया गया है। हालांकि एनपीपी सबसे बड़ी पार्टी बनकर उभर जरूर सकती है, ऐसा माना जा रहा है एग्जिट पोल के अनुसार, क्योंकि 2018 में सबसे बड़ा दल रहा कांग्रेस यहां छह सीटों पर सिमटती दिखाई पड़ रही है। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि इन तमाम राज्यों में कांग्रेस दहाई का अंक भी छूती नहीं दिखाई पड़ रही। ऐसे में इसे स्ट्रैटेजी माने या वाकई में कांग्रेस लोकसभा 2024 की तैयारी कर रही है, या सचमुच कांग्रेस डर गई है कि इन इलाकों में निश्चित तौर पर हमें किसी भी तरह की सफलता नहीं मिलेगी, इसलिए केंद्रीय नेतृत्व इससे दूर रहने का प्रयास कर रहा है। बात चाहे जो भी हो, लेकिन इसमें कोई संदेह नहीं कि पूर्वोत्तर का ये जो रिजल्ट आएगा ये निश्चित तौर पर 2024 का भी एक मामूली या बारीक अनुमान होगा कि कैसी तैयारी करनी है और ये जो परिणाम होंगे ये राजनीतिक दलों को ये भी बताएंगे कि आपको किस हिसाब से तैयार होना है। परिणामों के लिए आपको देखना है सिर्फ Amar Ujala dot com.
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।